इसमें आईसी बार बार लगाने पर निकालने पर हीट हो रहा है, या अगर मैं बात करूं कि इसमें आईसी को हम लगा रहे हैं तो इसमें ना इसके आसपास के कंपोनेंट शॉर्ट हो रहे हैं, तो ये क्या रीज़न है? हम वो जब आईसी निकाल देते हैं तो शॉर्टिंग हट जाती है, और जब आईसी फिर लगा रहे हैं तो शॉर्टिंग वापस आ जाती है।
निकालेंगे तो तब हमें
हो सकता है कि यही कैपेसिटर की वजह से ये आईसी हीट कर रही है। तो ये नॉलेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आईसीओ की हीटिंग का, यह हमें पता नहीं होता है। और ये आईसीओ की हीटिंग का जो नॉलेज हमें निकालना है वो हमें सबसे पहले हमें, मैं फिर से बताना चाहता हूँ, हम प्राइमरी लाइन को देखते हैं या तो हम सेकेंडरी लाइन को देखते हैं, या तो हम सेकेंडरी लाइन को देखते हैं।
ये सेकेंडरी लाइन आईसी का
हम कभी भी ट्राइनरी लाइन को नहीं देखते, मतलब तीसरे किसी वर्ड की लाइन जो कि वीरेज की लाइन होती है जिस पर वोल्टेज आपके पैसे सेव रहेंगे।
होंगे और आपके आता है जब हम
अगर आप ब्लैक पे स्टडी नहीं कर पाए फीस ले जाओ, अगर आप 4 दिन में सीपीयू नहीं कर पाए, आप सर्किट को नहीं समझ पाए, आप थर्मिस्टर नहीं ढूंढ पाए, पैसे ले जाओ, तो कोई दिक्कत नहीं है। इतनी सिक्योरिटी आपको पूरे इंडिया में कोई नहीं देने वाला।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों मेरा नाम है Devratn Agrawal और आज मैं आपको बहुत बड़ा कंटेंट देने वाला हूं। दोस्तों अगर आप पावर लगा रहे हैं और अगर आपकी पावर हीट हो रही है, अगर आप पावर लगा रहे हैं, अगर आपका फ़ोन शॉर्ट हो रहा है, आप नई पावर बिठा रहे हैं फिर भी फ़ोन शॉर्ट हो रहा है, आप नई पावर लगा रहे हैं फिर भी power IC हीट हो रही है, तो इसका क्या रीज़न है? तो मैं आज इस वीडियो में आपको ये रीज़न बताने वाला हूँ। तो ये रीज़न आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा कि आपको क्या करना चाहिए। बेसिकली ये वो एक बहुत शॉर्ट वीडियो होने वाला है और शॉर्ट वीडियो में एक शॉर्ट रीज़न मैं आपको देने वाला हूँ। बहुत सारे रीज़न में से एक रीज़न में आपको आज पूरा एक ये बोल सकते हैं कि इंस्टीट्यूट के कंटेंट का खुलासा मैं आपको इस वीडियो में करूंगा, ताकि आप लोगों का फ़ायदा हो और आप लोग वो मोबाइल को बना सकें, या उस मोबाइल को जहां आप दूसरे लोगों को भेज रहे हैं उस मोबाइल को दूसरों को ना भेज कर आप खुद बना सकें। दोस्तों अगर आप power IC निकाल रहे हैं, अगर आप power IC लगा रहे हैं, सो फिर आपको ये आना चाहिए, बट आपको स्कीमेटिक का नॉलेज भी आना चाहिए। अगर मैं बोलूँ आपको स्कीमेटिक का नॉलेज नहीं है, चाहे वो बिटमैप हो या स्कीमेटिक हो, तो भी आपको हो सकता है कि ये शायद ना बने, बट इसलिए मैं कह रहा हूँ। और दोस्तों ये बात भी कहना चाहता हूँ कि जिन फ़ोनों के स्कीमेटिक नहीं होते हैं तो वो फ़ोन बनते हैं या नहीं बनते, तो वो मैं 100% कहता है AsiaTelecom guarantee लेता है, जिन फ़ोनों का स्कीमेटिक नहीं है उन फ़ोनों को भी आप बना सकते हैं, मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, बट आपको समझ होनी चाहिए। टेलीकॉम आपको हमेशा यही भरोसा दिलाएगा कि जिन फ़ोनों के स्कीमेटिक नहीं है उनका भी आपको पढ़ाएगा, ताकि आप उन फ़ोनों को भी बना सके जिनके फ़ोन के स्कीमेटिक नहीं होते हैं। सो ये तो रही हमारी बात। अब बात करते हैं हमारी पावर की बात। जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास में यहाँ पे एक पावर है और ये है Redmi Note 8 Pro का। अब Redmi Note 8 Pro में यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि ये इसमें IC बार बार लगाने पर निकालने पर हीट हो रहा है, या अगर मैं बात करूँ कि इसमें IC को हम लगा रहे हैं तो इसमें ना इसके आसपास के कंपोनेंट शॉर्ट हो रहे हैं, तो ये क्या रीज़न है? हम वो जब IC निकाल देते हैं तो शॉर्टिंग हट जाती है, और जब IC फिर लगा रहे हैं तो शॉर्टिंग वापस आ जाती है। तो तब हमें क्या करना चाहिए? दोस्तों आपने उस टाइम पे पूरे बोर्ड में चेक कर लिया, कहीं शॉर्टिंग नहीं है, आपने CPU भी निकाल लिया, आपने MMC भी निकाल लिया, आपने हर एक सेक्शन निकाल लिया, पर आप जब भी पावर बिठा रहे हैं फिर शॉर्टिंग आ रही है। सो मतलब आप देखिए कि आप जहां बिठा रहे हैं आपको वो पैड लाइन चेक करनी है। सो मैं इसका आपको सही तरीका बताता हूं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। कभी भी अगर आपके पास अगर कोई सेट आए जिसमें power IC निकालने लगाने पे हीटिंग या शॉर्टिंग आए, तो आप अपनी इन power IC का आप तीन चीजें आप पहले इसको फाइंड आउट करो। तो आप इस पावर का पूरा के पूरा GR seat निकालो, GR ground resistance. आप अगर पावर का GR निकालोगे तो आपके लिए सबसे बेस्ट काम हो जाएगा। दूसरा, आप इस पावर का अगर मैं बात करूं, आप इसका ग्राउंड निकालो कि यहां पर कहां कहां ग्राउंड है, एक्चुअल ग्राउंड कहां पर है, वो सारे ग्राउंड होने चाहिए। ध्यान रखना, कोई भी ऐसा ग्राउंड ऐसा जो यहाँ पर वो ये बता रहा है कि ये लाइन ग्राउंड है और यहाँ पे ग्राउंड नहीं मिल रहा है, तो ये भी आपका साइड को डेड कर सकता है। तीसरा, आपके साइड में OL क्या कहां पर है। अब वो क्या होता है OL? तो दोस्तों OL होता है कि मान लीजिए आपको इस पैड में कोई भी रीडिंग नहीं मिल रही है, ना आपको कोई GR मिल रहा है, ना आपको ग्राउंड मिल रहा है, और यहाँ पर आपका मल्टीमीटर OL दिखाई दे रहा है, ठीक है। सो इस टाइम पे मतलब IC लगने के बाद ये जुड़ा हुआ है यहाँ पर इस कंपोनेंट से, तो हो सकता है IC लगने के बाद यहाँ पर, जैसे हो नहीं सकता है, ऑब्वियस है, होगा कि जैसे IC लगेगी तो IC लगने के बाद यहाँ पर आपको एक GR मिल जाएगा और ये जो GR होगा इस IC का होगा, ठीक है। सो यहाँ पर आपने ध्यान रखना, पहले सबसे पहले आपको GR निकालना है, दूसरे नंबर पे आपको ग्राउंड चेक करना है, तीसरे नंबर पे आपको OL check करना है और चौथे नंबर पे आपको आपके सारे NC check करना है। ले दे के आपको पूरे IC का डाटा शीट निकालना है। अब आप कहेंगे सर इसका तो स्कीमेटिक है नहीं है, तो सर जिसका स्कीमेटिक नहीं है उसका भी बहुत इजी होता है निकालना, पर वो मैं आपको अपनी क्लास के कंटेन में रखूंगा। पर मैं यहाँ पर बताता हूँ, अभी फिलहाल जिन बोर्डों में स्कीमेटिक है या जिन बोर्डों का आपका डायग्राम है तो उसका तो आप बहुत ईजिली निकाल सकते हैं। अब जैसे आप इसको कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले कभी भी अगर आपके पास कोई फ़ोन आता है और आप उस फ़ोन का ना बिटमैप यूज़ कीजिएगा, तो ये अभी आप देखिए कि आपके लिए बोर्नियो कितना ईजी हो गया है। और आप देखिए बोर्नियो में जैसे ये Redmi Note 8 Pro है, आप देखेंगे यहाँ पर तो Redmi Note 8 Pro के बाद में बहुत सारी कॉइलें लगी हुई हैं। अब ये कॉइलों का लिए भी एक वीडियो मैं बनाने वाला हूँ कि अगर इसका बक कॉइल पर वोल्टेज ना आए तो हम क्या करें, तो इसके बाद ही ये वीडियो अपलोड होगा। सो इस वीडियो, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब, मेरे मेहनत के लिए एक लाइक और एक कमेंट तो बनता है। अगर मैं बात करूंगा, आप नोटिस कीजिएगा कि जैसे यहाँ पर देखिए जितना भी जो येलो येलो दिखाई दे रहा है ये सारा सप्लाई का पार्ट है। आप नोटिस कीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत फ्रेश लेवल पे और फ्रेशर बच्चों के लिए बना रहा हूँ, जिनको सिर्फ पावर निकालने लगाने या सेट चालू करने से मतलब है, जिनको डायग्राम वायग्राम से मतलब नहीं है, तो वो बोर्नियो लेकर एटलीस्ट ये काम तो कर सकते हैं। अगर आपके पास कभी कोई सेट आया और जिसकी पावर हीट या जिसकी पावर शॉर्ट हो रही है बार बार निकालने लगाने पर, तो आप यहाँ ध्यान रखिए जिन जिन आपका येलो वाला जो पार्ट है उस पार्ट पर आपको आपके किस पर, आईसी के ऊपर आपको बीप नहीं आनी चाहिए। बट यहाँ पर कुछ ऐसे पार्ट होते हैं जो सेंस की लाइन होती है जिसमें ग्राउंड सेंस होता है, तो वहाँ पर भी आपको बीप आएगी। तो इसलिए दोस्तों ओवरऑल बनाने के लिए तो आपको एक डायग्राम की ज़रूरत पड़ेगी, और ओवरऑल बनाने के लिए आपको डायग्राम के साथ या तो उसका नॉलेज की ज़रूरत पड़ेगी। अगर डायग्राम नहीं भी होगा तो आपको नॉलेज की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि मैं बताऊंगा आपको कैसे बिना डायग्राम के बनाया जा सकता है। तो आप नोटिस कीजिए यहाँ पर कि जहाँ जैसे मान लीजिए आपका ये पैड शॉर्ट हो रहा है, ठीक है। अब आप देख रहे हैं कि इस पैड पर लाइन है, इस पैड पर किसी दूसरे मोबाइल में जीआर आ रहा है, पर यहाँ पर हम बात करेंगे ये पैड यहाँ पर शॉर्ट हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि हमारे इस लाइन के साथ में लगा हुआ हर कंपोनेंट हमें चेक करना है कि अब ये कंपोनेंट कहाँ जा रहा है। मान लीजिए ये पैड आपका शॉर्ट हो रहा है, मान लीजिए आपने ये पैड देखे, मान लीजिए ये पैड आपका शॉर्ट हो रहा है, तो इस कंपोनेंट के साथ तो आपको ये देखना है कि ये कंपोनेंट और कहाँ कहाँ जा रहा है, और आपको वो पूरी लाइनें चेक करनी है। देखिए ये कंपोनेंट कहाँ कहाँ जा रहा है, तो देखिए ये कंपोनेंट आपका यहाँ पर वाईफाई सेक्शन पे आ रहा है इधर। सो आपने वाईफाई सेक्शन का पता निकाल के तब जाके वो कैपेसिटर निकालना। दोस्तों हम छोटी छोटी चीज़ें मिस्टेक कर देते हैं, हम काम कर रहे हैं पावर पे, हम वाईफाई को सेक्शन को ओपन ही नहीं कर रहे हैं, और जबकि शॉर्टिंग यहाँ है। और क्या हो रहा है कि ये एक एलडीओ की लाइन है, और दोस्तों एलडीओ की वी रेज की जो लाइनें होती हैं वो अक्सर क्या होता है, जैसी आपका फ़ोन ऑन होता है, अगर मान लीजिए जैसे आपका फ़ोन ऑन होता है तो ये वी रेज की लाइनों को वोल्टेज मिलता है। हम इस फ़ोनों की शॉर्टिंग को क्यों नहीं फाइंड आउट कर पाते, क्योंकि हम जो भी शॉर्टिंग को देखते हैं वो या तो प्राइमरी लाइन होती है या तो वो सेकेंडरी लाइन होती है, जो कि बीपीएच की लाइन होती है। यहाँ पर जैसे आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा ये सेकेंडरी लाइन, मैं फिर से बताना चाहता हूँ, हम प्राइमरी लाइन को देखते हैं या तो हम सेकेंडरी लाइन को देखते हैं, या तो हम सेकेंडरी लाइन को देखते हैं, हम कभी भी ट्राइनरी लाइन को नहीं देखते। मतलब तीसरे किसी वर्ग की लाइन जो कि वीरेज की लाइन होती है, जिस पर वोल्टेज तब आता है जब हम पावर ऑन करते हैं। अब हम मान लीजिए, और ये कैसा होता है, ये कुछ सेकंड में होता है, मतलब आपने पावर की दवाई और उसी पावर की में L5 की लाइन जनरेट होती है। जैसे अगर मैं MSM PM जैसे बताया था 8953, अगर L5 की लाइन जनरेट होती है, ये L5 किसी भी दूसरे मोबाइल में L8 हो सकता है, L10 हो सकता है, L11 हो सकता है, L13 हो सकता है। सो ये जो LDO की लाइन है, मान लीजिए इसका अगर ये कंपोनेंट भी अगर शॉर्ट रहा तो ये इस पावर को जब भी लगाएंगे तो आपको शॉर्टिंग मिलता रहेगा। तो आप सोचेंगे कि भाई मेरा आईसी शॉर्ट है, या आप सोचेंगे मेरा कंपोनेंट शॉर्ट है। सो ये आपको पता करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर तो ये एक लाइन के साथ कनेक्टेड है। अब मान लीजिए यहाँ पर ये दो अलग अलग लाइनों पर जा रहा है। अब दो अलग अलग लाइनों पर जाने के बाद में हो सकता है कि ये किसी तीसरी लाइन से शॉर्ट हो और ये पूरे और ये यहाँ पर शॉर्टिंग ना दिखा रहा हो, वहाँ तीसरी लाइन पर शॉर्ट हो। मतलब इसमें कुछ ऐसे कंपोनेंट भी होते हैं जो इस पॉवर IC के पास बिल्कुल नहीं लगे होते और जो हम किसी और कहीं पर हमारे सेक्शंस में जाते हैं, जैसे हमारे नेटवर्क सेक्शन के कंपोनेंट। अब जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे कंपोनेंट ऐसे आपको मिलेंगे जहाँ पर ये कंपोनेंट इस पावर, जैसे देखिए, जैसे आप देखिए यहाँ पर एक मुझे लाइन मिल रही है। अब ये लाइन मान लीजिए शॉर्ट हुई तो आपको इसके आसपास कहीं पर भी आपको शॉर्टिंग नहीं आएगी। और इस लाइन पे अगर मैं देखूं तो ये लाइन आप देखिए यहाँ पर इस कनेक्टर पर जा रही है और इस कनेक्टर पर जाकर नीचे इस लाइन से कनेक्ट हो रही है। तो जैसे कि मैंने बोला कि दोस्तों आपको इसका नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पास कभी भी पावर आए तो सबसे पहले बिटमैप ओपन कीजिए। बहुत ईजी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पर बिटमैप ओपन कीजिए। तो सबसे पहले अगर आपके पास में पावर आए तो आप सबसे पहले बिटमैप ओपन कीजिए और जो भी येलो येलो वाले पार्ट हैं उस पावर के, उस पर जल्दी जल्दी मल्टीमीटर लगा के ये चेक कर लीजिए कि वो ग्राउंड नहीं होने चाहिए। और बेसिकली अगर मान लीजिए, जैसे कि मैंने फिर से बता रहा हूँ कि हर चीज़ का क्या मतलब होता है, आप इसको समझ लेना। जब भी हमारे पास पावर आती है और हम चेक करते हैं कि शॉर्टिंग हो रही है, ये सिर्फ और शॉर्टिंग और ये सिर्फ हीटिंग की आपको बता रहा हूँ, तो हमें हर एक का जीआर चेक करना है। अब मान लीजिए आपने किसी एक सही पावर का जीआर निकाला है कि आप काम कर रहे हैं PM660 और PM660 पर काम कर रहे हैं और आपने उसका एक दूसरे बोर्ड का, किसी भी दूसरे बोर्ड का आपने उसका आईसी का जीआर उठाया और उस आईसी का जीआर के हिसाब से, जिसका वर्जन भी सेम है, उस आईसी के जीआर के हिसाब से अगर मैं बात करूंगा तो आपने यहाँ पर इस पैड लाइन पे जीआर देखा 350 आ रहा है, ठीक है। अब आपको आपके दूसरे मल्टीमीटर, तीसरे मल्टीमीटर से बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा। ये 350 वेरी करेगा 400 और वेरी करेगा 250। सो जनरली 250 से 350 या 450 तक वेरी करेगा। ये कभी भी 1000 के ऊपर नहीं आना चाहिए। पर अगर आपको 1000 के ऊपर आ रहा है तो इसका मतलब ये लाइन लीकेज हो चुकी है। सो इसलिए जीआर को चेक किया जाता है। जीआर की वैल्यू अप्रॉक्स 200-300 उतनी आसपास आना चाहिए, ये कभी 1000 के ऊपर नहीं आना चाहिए। इसका मतलब ये लाइन लीकेज हो गई है। इसका मतलब ये है कि शॉर्टिंग कहीं नहीं है। इसके साथ में अगर मान लीजिए ये कॉम्पोनेंट जुड़ा हुआ है और ये लीकेज हो गया है। सो अगर मान लीजिए जैसे आपने चेक किया यहाँ पर आपको आना चाहिए था 350 पर आपको आ रहा है 1250, तो इसका मतलब है और ये लाइन इससे जुड़ा हुआ है, तो आप सबसे पहले इस कैपेसिटर को निकालिए। अगर आप इस कैपेसिटर को पहले निकालेंगे तो हो सकता है कि यही कैपेसिटर की वजह से ये आईसी हीट कर रही है। तो ये नॉलेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आईसीओ की हीटिंग का, ये हमें पता नहीं होता है। और ये आईसीओ की हीटिंग का जो नॉलेज हमें निकालना है वो हमें सबसे पहले हमें आईसी का जीआर हमें चेक करना होता है। आपको जीआर में क्या क्या मिलेगा दोस्तों, एक आपको ओके जीआर मिलेगा, जैसे आपने देखो किसी सेट का निकाला 350, अब ये ज़्यादा से ज़्यादा 450 तक किसी दूसरे मल्टीमीटर में या मैक्सिमम 500 तक चले, मैं बोलता हूँ चला गया, और मिनिमम ये आपको 250 चला गया। पर ये कभी भी अगर ये लीकेज हुआ तो ये लीकेज में 1000 के ऊपर आ जाएगा। दूसरा, अगर आप इसको रिवर्स मोड पे भी देखेंगे तो आप रिवर्स मोड पे भी देखें कि अभी फॉरवर्ड बायस पर कितना आ रहा है। सो अगर आप इसको फॉरवर्ड भी एक डायोड पे करके देखिए और रिवर्स डायोड भी करके देखिए। आप कहेंगे तो मैं एक प्रैक्टिकल वीडियो बना दूंगा, आप मुझे कमेंट करना होगा दोस्तों, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी के तरफ मैं प्रैक्टिकल वीडियो बना दूंगा। अब मैं बात करता हूँ लीकेज। अगर मान लीजिए ये 1000, यही रीडिंग इसी पैड पर अगर आनी चाहिए 360, पर यही रीडिंग इसी पैड पे अगर आ रही है 1000, तो इसका मतलब ये लीकेज है। तीसरा पॉइंट, पहला पॉइंट ओके, दूसरा पॉइंट लीकेज, तीसरा पॉइंट अगर यहाँ पर आपको बीप आ रही है तो इसका मतलब ये लाइन शॉर्ट हो गई है। मतलब आप जब भी आईसी लगाएंगे तो ये एक शॉर्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा और आपको शॉर्टिंग मिलेगी कंपोनेंट्स पे। तो आपको शॉर्टिंग, तो जब भी आप ये पॉवर IC लगाएंगे और आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा और आपको उस कंपोनेंट पे शॉर्टिंग देखने को मिलेगी। पॉवर IC हटाएंगे तो शॉर्टिंग चली जाएगी, आप नया पॉवर IC लगाएंगे तो फिर शॉर्टिंग आ जाएगी। आप सोचेंगे कि मसला है किधर, मसला है किधर, तो ये भी लाइन आपको चेक करनी है। दोस्तों मैं इस वीडियो को ख़त्म करने से पहले एक जल्दी जल्दी बात बताना चाहता हूं कि हम जनरली ये ऊपर के कंपोनेंट, ये जितने भी कंपोनेंट हैं, हम इन कंपोनेंट को देखते हैं, हम कभी भी अंदर की मिड लेयर को नहीं देखते। आप ऊपर की लेयर पे तो काम कर रहे हो, पर मिड लेयर का क्या? तो मिड लेयर के लिए हमें इस आईसी का जीआर निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यही मिड लेयर से होकर आती है। अब मान लीजिए ये वाला जो है ये एक सीपीयू से डायरेक्ट जा रहा है। अब सपोज अगर यहाँ पे जो जीआर सीपीयू का आना था 250 है और यहाँ पे अब जीआर 1000 आ रहा है, इसको मतलब हमें सीपीयू को रिवॉल्व करना है, तब जाके पॉवर IC की हीटिंग दूर होगी, तब जाके पॉवर IC की हीटिंग दूर होगी। सो इस तरह का कंसेप्ट हमें अपने मोबाइल रिपेयरिंग में ऐड करना पड़ेगा अगर आपको बेहतर काम करना है, और इस चैनल से जुड़ना पड़ेगा अगर आपको भविष्य में बहुत सारे ढेरों अपडेट पाने हैं और आपको बड़े बड़े, जैसे बोलते हैं ना कि इंडिया टॉप मोस्ट ब्रांडेड एक पढ़े लिखे इंस्टीट्यूट से अगर आपको बहुत कंटेंट वाला नॉलेज फ्री में चाहिए तो मेरे चैनल से जुड़ना पड़ेगा। Thank you very much and मेरे नए वीडियो का इंतजार करना, ये बहुत जल्द आने वाला है जिसमें मैं आपको बताऊंगा अगर बक नहीं बन रही है तो हम क्या करें। और आप हमारे इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं और भरोसा मैं आपको दूंगा दोस्तों, ये भरोसा आपके पैसों का होगा, ये भरोसा आपके ईमान, ये भरोसा आपके दोस्तों, ये भरोसा, और आप हमारे इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको भरोसा मैं दूंगा, ये भरोसा आपके पैसों का होगा, ये भरोसा आपके भरोसे का होगा, ये भरोसा कि आप हम पर जो भरोसा देंगे वो हम अपने कंधे पे रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरह रखेंगे और आपके पैसे सेव रहेंगे। अगर आप ब्लैक पे स्टडी नहीं कर पाए फीस ले जाओ, अगर आप 4 दिन में सीपीयू नहीं कर पाए, आप सर्किट को नहीं समझ पाए, आप थर्मिस्टर नहीं ढूंढ पाए, पैसे ले जाओ, तो कोई दिक्कत नहीं है। इतनी सिक्योरिटी आपको पूरे इंडिया में कोई नहीं देने वाला। Thank you very much.
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
MI Y1।
Y1 है ये। जी। तो अभी आप इसका CPU निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर 1 इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।